साल 1992 पर बड़े परदे पर रिलीज हुई फिल्म शोला और शबनम पॉलिवुड के सबसे पसंदिता और यादगार फिल्मों में से एक रही है जिसमें गुड़ी की भूमी का निभाने वाली गुड़ी मारूती ने अपनी कॉमेडी से एक नई जान डाल दी थी जिसकी वज़े से फिल्म में इनके स्क्रिन प्रेजेंस नहीं हर किसी के शहरे पर मुस्कुराहट बना रखी थी लेकिन दोस्तों फिल्म में अपने अंदास से लोगों को गुड़गुडाने वाली अभिनेतरी गुड़ी मारूती के बारे में तो आप सब कुछ जानती ही होंगे पर क्या आप इन career life family के बारे में जानते है कि इनकी family में कुल कितने सदस्ज्य हैं वो सब ही क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं आज की हमारे इस वीडियो में हम आपको इनही सवालों के जवाब देने वाले हैं अगर आप भी इन ही सब सवालों के जवाब जाना चाते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंतक बने रहें। साथ ही अपनी फेवरेट गुड़ी मारूती के लिए आप हमारे इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। शोला और शबनम फिल्म में गुड़ी की भूमी का निभा कर हर किसी को हसा हसा कर लोड़ पोड़ करने वाली अभिनेतरी गुड़ी मारूती आज भी लोगों के बीच खुब याद की जाती हैं। जो कि प्रोफेशन से एक डारेक्टर और अक्टर थे। पर आपको बता दें के पिता आज हमारे बीच नहीं है जिनका सालों पहले ही बिमारे के चलते निधन हो गया था। वही अगर बात करें की मम्मी के बारे में तो आपको बता दें की मम्मी का नाम कमल है जो की लाइम लाइट से दूर रहकर होम मे कर रही थी। आपको बता दें की मम्मी भी आज हमारे बीच नहीं है पर इनका अपनी मम्मी के साथ काफी खुबसूरत बॉंड था। इनके पती का नाम अशोक है जो की प्रोफेशन से एक बिजनसमेन है जिन से इन्होंने सालों पहले शादी करके अपना घर बसाया था। आपको बता दें की पती भी लाइम लाइट में रहने के ज़्यादा शोकी नहीं है पर इनकी इंटरनेट पर कुछ तस्वीरे देखने को मिल जाती है जिसमें ये दोनों एक दूसरे के साथ काफी अच्छे बॉर्णिंग शियर करते हुए नजर आते हैं। आपको बता दें इन दोनों की शादी को यूं तो कई साल हो चुके हैं पर बीते सालों में इन दोनों की शादी से इनका कोई भी बच्चा नहीं हो पाया है जिसकी वज़े से ये दोनों एक दूसरे का सहारा है और एक दूसरे की खुशी का खयाल रगते हैं। और अब जब गुड़ी मारुती शादी रचा ही चुकी है तो इनकी फैमली में ससुराल वाली फैमली भी शामिल होती है पर क्योंकि इनकी इनलॉज फैमली लाइमलाइट से दू रहती है इसलिए उनके बारे में गूगल पर कोई भी जानकारी उपलब्द नहीं है तो दोस्त